Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग रेलवे की अपकमिंग वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आपको पता है, अभी तक एएलपी टेक्नीशियन और आरपीएफ का नोटिफिकेशन आ चुका है। एएलपी में पाँच हज़ार छः सौ छियानवे, टेक्नीशियन में नौ हज़ार और आरपीएफ में चार हज़ार छः सौ साठ पदों पर ये वैकेंसी आई है। अब उसके बाद ग्रुप डी, एनटीपीसी और आरआरबी जेई की बारी है। तो कितनी वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है, कंप्लीट एनालिसिस हम इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ ही आरपीएफ की वैकेंसी में ये जो बड़ा कंफ्यूजन हुआ है कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन को रेलवे की तरफ से फेक बताया गया, ये पूरा क्या सिनेरियो है और उसके बाद आगे अब क्या होने वाला है, तो सारी चीज़ों पर हम चर्चा करेंगे। बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए, अगर आप रेलवे के किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जीके जीएस की प्रिपरेशन करने के लिए एक बेस्ट बुक बताता हूं जो किरण पब्लिकेशन की तरफ से आती है। सबसे पहले तो आपको बता दूं, रेलवे में जो साइंस या फिर जो जीएस आती है वो एनसीईआरटी लेवल की पूछी जाती है। तो यहाँ पर एनसीईआरटी के नवीनतम पैटर्न पर यह आधारित है बुक किरण पब्लिकेशन की वन लाइनर अप्रोच सामान्य ज्ञान। इसमें आपको इतिहास, भूगोल, संविधान, अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, उसके अलावा कंप्यूटर ज्ञान, ये सारे टॉपिक्स आपको बहुत सिस्टमेटिक वे में देखने को मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है इस बुक की कि ये वाली जो बुक है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आती है, तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट को भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसको परचेज करने का डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बाकी आप नजदीकी बुक स्टोर से भी इसको ले सकते हैं। तो देखिए, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि रेलवे की तरफ से एक Exam कैलेंडर यहाँ पे जारी किया गया था, जिसमें एएलपी टेक्नीशियन और जो है जुलाई सितंबर के बीच में एनटीपीसी, जेई और पैरामेडिकल की वैकेंसी, साथ ही अक्टूबर दिसंबर में लेवल वन और मिनिस्ट्रियल की वैकेंसी आएगी, इसके बारे में बताया गया था। लेकिन यहाँ पर आरपीएफ का जिक्र नहीं किया गया था। और देखो, आरपीएफ का जो जिक्र यहाँ पे नहीं हुआ था, ये मैंने आपको पहले भी रीजन बताया है कि आरपीएफ की जो वैकेंसी है वो मुझे नहीं लगता कि हर साल आएगी, इसलिए उसको इस कैलेंडर में इंक्लूड नहीं किया गया था। क्योंकि आरपीएफ में इतनी ज़्यादा पोस्ट हर साल वैकेंट नहीं होती है, ना तो यहाँ पर कोई डायरेक्ट प्रमोशंस होते हैं, ना ही यहाँ पर जो है एलडीसी वगैरह होता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिस कारण से यहाँ पे पोस्ट ज़्यादा वैकेंट नहीं होती हैं। तो इस कारण से जो आरपीएफ है उसको यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया था। और जहाँ तक मैं मानता हूँ आरपीएफ की वैकेंसी आपको हर साल देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अब सवाल ये भी उठता है कि आरपीएफ के नोटिस को लेकर जो कंफ्यूजन बना है, एक ऑफिशियल नोटिस यानी कि शॉर्ट नोटिस को जो है रेलवे ने खुद फेक करार दिया, पीआईबी ने उसको फेक करार दिया, तो ये सब क्या चल रहा है? देखो, यहाँ पर कहीं ना कहीं जो मंत्रालय है उनमें कोऑर्डिनेशन की कमी साफ-साफ दिखाई दे रही है। अब ये जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आपका आरपीएफ का नोटिस आया है, ये बिना जानकारी के तो नहीं आया होगा, मतलब ये रेलवे की तरफ से डाटा दिया गया तभी ये पब्लिश हुआ है, तो बिना रेलवे की तरफ से डाटा दिए पब्लिश नहीं हो सकता। अब पीआईबी की अगर बात करें तो पीआईबी को शायद इसकी इंफॉर्मेशन नहीं थी, इस तरह से रेलवे ने कोई नोटिस दिया, इसलिए उन्होंने फैक्ट चेक में इसको जो है फेक करार दिया। और उसको देख के यहाँ पर आरपीएफ ने भी क्रॉस चेक नहीं किया और आरपीएफ ने भी एक नोटिस दे दिया कि ऐसी कोई भर्ती हमने नहीं निकाली है। क्योंकि देखो, भर्तियां जो होती हैं वो रेलवे मंत्रालय की तरफ से जारी होती हैं। सबसे पहले जो मंजूरी है वो रेलवे मंत्रालय देता है कि इतनी पोस्ट निकालनी है। तो जहां तक मुझे लगता है ये कुछ इस तरह से सिनेरियो हो सकता है कि रेलवे मंत्रालय ने सीधा जो आ, ये शॉर्ट नोटिस है, ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ तक पहुंचाया और बीच में ये पीआईबी और आरपीएफ को इसकी सूचना शायद नहीं थी, जिस कारण से उन्होंने इसको फेक करार दिया। बाकी ये जो वैकेंसी है पूरी तरह से ऑथेंटिक है और 4000 प्लस पदों पर ये वैकेंसी आपकी आ रही है। अब सवाल ये उठता है कि एएलपी भी आ गया, टेक्नीशियन भी आ गया, उसके बाद आरपीएफ भी आ गया, तो ग्रुप डी एनटीपीसी में कितने पद देखने को मिल सकते हैं? तो शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगा। देखो जैसा कि यहाँ पर अगर बात करते हैं हम लोग एएलपी की, तो सत्ताईस हजार सात सौ पिचानवे पदों पर लास्ट वैकेंसी आई थी और अगर इसको आप चार से भाग करेंगे तो लगभग लगभग ये पांच हजार प्लस ही बनेगा, यानी कि एक चौथाई वैकेंसी एलपी में हमें देखने को मिली है। वहीं अगर बात करें टेक्नीशियन की, तो टेक्नीशियन की छत्तीस हजार पांच सौ छिहत्तर वैकेंसी आई थी दो हज़ार अट्ठारह में। अगर इसको आप चार से भाग करेंगे तो ये नौ हज़ार के समथिंग आएगा, यानी कि यहाँ भी आप देख रहे हैं कि लगभग एक चौथाई वैकेंसी हमें देखने को मिली है। ठीक है, इसके अनुसार अगर आप देखेंगे यहाँ पर आरपीएफ को, तो आरपीएफ मैंने आपको बता दिया हर साल नहीं आना है, फिर भी आपको बता दूं लास्ट वैकेंसी नौ हजार सात सौ उनतालीस पदों पर आई थी और लगभग इसका आधा अभी जो है लगभग छियालीस सौ साठ पदों पर ये वैकेंसी देखने को मिली है। क्योंकि ये वैकेंसी हर साल नहीं आएगी इसलिए यहाँ पर थोड़े पद आपको ज्यादा देखने को मिले हैं। अब बात करते हैं हम लोग ग्रुप डी एनटीपीसी की। देखो यहाँ पर जो एनटीपीसी है वो इस बार आपके दो नोटिफिकेशन आएंगे। पिछली बार क्या था कि ट्वेल्थ वालों की और ग्रेजुएशन वालों की एक साथ वैकेंसी निकाली गई थी और टोटल पद यहाँ पर पैंतीस हजार दो सौ सतहत्तर थे, लेकिन इस बार जो ये नोटिफिकेशन है ये दो अलग अलग आएंगे, ट्वेल्थ वालों के लिए अलग आएगा और जो ग्रेजुएशन वाले हैं उनके लिए अलग आएगा। अब देखो अलग अलग वैकेंसी की अगर हम बात करते हैं दो हज़ार अट्ठारह की, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं। देखो अगर आप ट्वेल्थ वालों की वैकेंसी देखोगे तो दस हजार छह सौ अट्ठाईस वैकेंसी ये उस टाइम पर आई थी और चौबीस हजार छह सौ उनचास लगभग ग्रेजुएशन वालों के लिए आई थी। तो अगर इन दोनों को जोड़ें और इनका हम लोग चौथाई निकालते हैं तो लगभग आप मान लीजिए कि आठ से दस हजार ये डाटा निकल के आता है। तो इसी के आसपास ये वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है। अगर ज़्यादा ही यहाँ पर रेलवे मेहरबान हुआ तो भले ही ये दस हजार से प्लस चली जाए, अदरवाइज ये आठ से दस हजार के अराउंड आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अंतिम में अगर देखा जाए तो ग्रुप डी की ही सबसे ज्यादा वैकेंसी आएगी। लास्ट वैकेंसी एक लाख तीन हजार पदों पर थी और इसका एक चौथाई अगर आप निकालोगे लगभग तैंतीस हजार बनता है। तो तीस हजार प्लस वैकेंसी सिर्फ आपको ग्रुप डी में ही देखने को मिल सकती है, बाकी सारी जो वैकेंसीज है वो आपको कम ही देखने को मिलेगी। आरआरबी जे यहाँ पर मिस हो गया है, उसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। तेरह हजार चार सौ सतासी वैकेंसी लास्ट आई थी, अगर इसका एक चौथाई निकालेंगे तो लगभग ये तैंतीस सौ इकहत्तर के आसपास बनेगा। तो मान लीजिए कि यहाँ पर जेई और एसएससी की मिलाकर तीन हजार प्लस वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है। और मैं आपको एक चीज बता दूं, ये सिर्फ एक प्रिडिक्शन है इस डाटा के आधार पर, बाकी रेलवे में आपको पता है कंफर्म कुछ भी नहीं होता है। बाकी जैसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आपको अपडेट जरूर कराऊंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए।